तो भाइयों आज हमारे पास XUV700 का टॉप मॉडल एंड ये कार हमें नेपोली ब्लैक कलर के साथ अवेलेबल हो गई है। और आज की इस video में हम इसी कार के बारे में बात करने वाले हैं, तो video का एंड तक जरूर देखिएगा, video काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। सबसे पहले गाड़ी के price के बारे में बता दूं तो 14 lakh rupees ex showroom price से इसके स्टार्टिंग price रहने वाले हैं, जिसमें कि आपको इसका बेस मॉडल आपको मिल जाएगा। बाकी ये पर्टिकुलर मॉडल जो देख रहे हैं आपको 25.44 lakh rupees ex showroom price पर आपको पड़ जाएगा। बाकी गाइस ये गाड़ी हमें फुल्ली फीचर लोडेड मिलती है, पेट्रोल एंड डीजल ऑप्शन के साथ अवेलेबल देखने को मिल जाती है एंड अब तो ब्लैक कलर में भी अवेलेबल हो गई है। एंड इसके अंदर थोड़े बहुत चेंजेस रहने वाले हैं, लाइक जैसे अभी ये गाड़ी हमें नेपोली ब्लैक कलर के साथ अवेलेबल देखने को मिल जाती है एंड कार के अंदर हमें सिक्स सीटर ऑप्शन यानी कैप्टन सीट के ऑप्शन भी अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। एंड ये पर्टिकुलर मॉडल इसका कैप्टन सीट वाला मॉडल ही आप देख रहे हैं। गाइस अभी बात कर लेता हूँ गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो ये कार हमें टू लीटर के टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ अवेलेबल देखने को मिल जाती है, जो कि पावर जनरेट करता है 197 bhp की एंड 380 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। कार हमें फ्रंट व्हील ड्राइव देखने को मिल जाती है एंड ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन कुछ मॉडल में अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। ये कार हमें सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के ऑटोमेटिक एंड मैनुअल दोनों ही ट्रांसमिशन ऑप्शन के साथ अवेलेबल देखने को मिल जाती है। बाकी अगर आप पेट्रोल में लेते हैं तो आपको माइलेज जो मिलेगा वो 11 से 12 के समथिंग मिलेगा। बाकी अगर आप डीजल लेते हैं तो आपको 15 तक का माइलेज भी इजीली निकाल कर दे देगी। बाकी कार के डायमेंशन भी ठीक ठाक रहने वाली है। एंड बात करूं कार के व्हील बेस के बारे में तो 2750 mm का इसका व्हील बेस मिल जाता है, जिसकी वजह से अंदर की साइड अच्छा खासा स्पेस भी बन जाता है। कार के अंदर हमें सेफ्टी features भर भर के मिलते हैं एंड ग्लोबल एनकैप में क्रैश टेस्ट में इस कार की 5 स्टार की रेटिंग ऑलरेडी अचीव कर चुकी है ये कार। बाकी कार के लुक्स काफी ज्यादा स्टाइलिश रहने वाले हैं, एकदम फ्यूचरिस्टिक लुक्स इसके रहने वाले हैं। एंड ऊपर से ये ब्लैक कलर में आ गई है तो और भी ज्यादा बढ़िया लगती है देखने में। गाड़ी के एक्सटीरियर लुक के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कार के फ्रंट लुक से। तो फ्रंट लुक कार के कुछ इस टाइप के रखने वाले हैं। फ्रंट की साइड आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाती हैं, एलईडी में आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं मैट्रिक्स फंक्शन के साथ। बाकी एलईडी में इसके रिफ्लेक्टर बेस्ड स्ट्रॉन्ग हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, जिनकी थ्रो काफी तकड़ी रहने वाली है। और यहीं पर ही आपको फॉग लैम्प मिल जाते हैं एंड यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की फ्रंट ग्रिल मिल जाती है। बाकी क्रोम गार्निशिंग का यूज यहाँ पर कम से कम ही कर दिया है, सिर्फ लोगो ही इसका क्रोम गार्निशिंग के साथ मिलता है। एंड लोगो के नीचे आपको फ्रंट पार्किंग कैमरा मिल जाता है। फ्रंट पार्किंग सेंसर आपको इस मॉडल के अंदर जो है नहीं मिल पाते हैं। बाकी एडास का रेडार नीचे मिल जाता है एंड विंडशील्ड के ऊपर आपको कैमरा मिल जाता है एडास का। बाकी बोनट की स्टाइलिंग भी इसकी एकदम एंगुलर शेप में रहने वाली है। एंड बात करते हैं अभी गाड़ी के साइड लुक के बारे में। तो साइड से देखने में कार काफी ज्यादा बोल्ड design वाली रहने वाली है। एलॉय व्हील का design थोड़ा बहुत चेंज देखने को मिल जाता है, वो क्रोम गार्निशिंग अब यहाँ पर आपको नहीं मिलती है। यहाँ पर आपको आर एटीन इंचीज वाले एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, blacked out completely. Front side disc brake है, रेयर की साइड आपको डिस्क ब्रेक ही मिलते हैं, तो ऑल फोर डिस्क ब्रेक का सेटअप हो गया। बाकी क्लैडिंग्स मिल जाती है मैट ब्लैक फिनिशिंग के साथ ही। ओआरवीएम इसका कंप्लीटली ब्लैक्ड आउटर मिल जाता है, कैमरे की प्लेसिंग मिल जाती है, इंडिकेटर की प्लेसिंग भी आपको यहीं पर ही मिल जाता है। Completely electrically adjustable with auto folding के फंक्शन के साथ इसके ओआरवीएम मिलते हैं। एंड फ्रेमलेस इसके अंदर डोर हैंडल्स मिल जाते हैं विद रिक्वेस्ट सेंसर के साथ ही।
बाकी interior कुछ इस टाइप का रहने वाला है, इसका डुअल टोन में रहने वाला है, कोई भी ब्लैकड आउट interior या डार्क एडिशन वाला interior यहाँ पर नहीं बना दिया है। 10.35 इंचेस की इसकी डिस्प्ले मिल जाती है जो कि कंप्लीट टच पैनल रहने वाला है कंप्लीटली। गाड़ी के अंदर हमें 12 स्पीकर का सेटअप मिल जाता है एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी कंप्लीटली डिजिटल में मिल जाता है। Android Auto and Apple CarPlay connectivity आपको वायरलेस में मिल जाती है, वायरलेस चार्जिंग पैड भी दिया हुआ है यहाँ पर। interior से देखने में कार काफी ज्यादा लग्जरी लगने वाली है। सीट्स भी आपको हाइट एडजस्टमेंट के साथ मिलती है, इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल रहने वाली है कंप्लीटली सीट्स इसकी, और ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जैसे features मिल जाते हैं इसके अंदर ही। लेदरेट सीट्स रहने वाली है एंड अब यहाँ पर आपको वेंटिलेटेड सीट के ऑप्शन भी मिल जाते हैं। डोर पर आपको एक स्पीकर मिल जाता है मेमोरी फंक्शन के साथ, इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल सीट्स आप यहीं से ही एडजस्ट कर सकते हैं। ऑटो फोल्डिंग के फंक्शन के साथ आपको इसके ओ आर के कंट्रोल मिल जाते हैं, all four power window controls मिल जाते हैं। बाकी सॉफ्ट टच मटेरियल तो मिलता ही है। बाकी यहाँ पर आपको लंबार सपोर्ट भी एडजस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी रेयर की साइड का डोर भी आपको कुछ टाइप का मिलता है एंड पीछे की साइड भी आपको सॉफ्ट टच मटेरियल मिल जाता है। ब्लैक डॉट फिनिशिंग के साथ डुअल टोन में इसका डोर रहने वाला है कंप्लीटली। स्पीकर की प्लेसिंग भी यहीं पर ही है, बॉटल होल्डर वगैरह सब कुछ है। एंड यहाँ पर आपको कैप्टन सीट के ऑप्शन मिल जाते हैं एंड सीट्स काफी ज्यादा कंफर्टेबल है इसकी। और rear AC vent and charging socket भी इसके अंदर मिल जाता है। सीट्स लेदरेट सीट अपॉस्ट्रोफी के साथ मिलती हैं एंड आर्मरेस्ट यहाँ पर आपको डेडिकेटेड सभी दोनों ही पैसेंजर के लिए दिया हुआ है। बाकी एकदम स्पेशियस कैबिन रहने वाला है, कंफर्टेबल सीट्स रहने वाली हैं, हेडरूम वगैरह भी अच्छा खासा मिल जाता है। एसी वेंट की प्लेसिंग यहाँ पर है, कोई पिलर्स वगैरह पर यहाँ पर नहीं है। बाकी पैनोरामिक सनरूफ तो यहाँ पर आपको मिल ही जाती है। बाकी बाहर की साइड आते हैं तो बाहर की साइड आपको एक्सटीरियर लुक कुछ टाइप के लगते हैं एंड interior से देखने में कार काफ़ी ज़्यादा लग्जरी लगने वाली है। साइड लुक से आप देख सकते हैं कुछ टाइप की लगने वाली है जब आपकी गाड़ी साइड में खड़ी होगी। ऊपर की साइड आपको ब्लैक डॉट फिनिशिंग के साथ ही रूफ रेल्स मिल जाते हैं, क्लैडिंग्स मिल जाती है, बॉडी मोल्डिंग्स वगैरह आप कंपनी फिटेड या एक्सेसरीज में लगवा सकते हैं। बाकी रियर लुक से भी कार काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश ही लगने वाली है। एंड टेल गेट अभी भी इसका जो है वो फाइबर मटीरियल जो कह रहे थे उसी का ही रहने वाला है, बट यहाँ पर जो स्ट्रॉन्ग टेल गेट मिल जाता है, यानी कि बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी तगड़ी ही रहने वाली है, तो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है बिल्ड स्ट्रक्चर से लेके। बाकी अभी मेनली बात कर लेते हैं गाड़ी के रेयर प्रोफाइल के बारे में। तो रेयर प्रोफाइल से देखने में कार कुछ टाइप की लगने वाली है। एलईडी के इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, एलईडी में ही आपको braking लाइट्स मिल जाती हैं, डीआरएल्स मिल जाती हैं, जिनका सेटअप काफ़ी स्टाइलिश लगता है देखने में। रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाता है, दो पार्किंग सेंसर्स दिए हुए हैं। पार्किंग सेंसर की इस गाड़ी में काफ़ी कमी रहने वाली है। इवन स्कॉर्पियन में भी आपको फ्रंट साइड पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, यहाँ पर आपको नहीं मिलते हैं। X U V seven double O A X seven L की बैजिंग, क्योंकि A X seven L model आप देख रहे हैं। रिवर्स पार्किंग लैंप आपको हेलोजन के अंदर मिल जाते हैं। बाकी वाइपर वॉशर एंड डिफॉगर मिल जाते हैं। ऊपर की साइड आपको spoiler with high mount stop lamp and shark fin antenna भी मिल जाता है। बाकी डिफॉगर वाइपर वॉशर तो सभी कुछ मिलता ही है आपको। बाकी कैमरे की प्लेसिंग भी यहीं पर ही है एंड कोई भी connected tail lamp kind of आप यहाँ पर आपको नहीं मिलते हैं, जो कि आजकल चलन में है काफ़ी। तो ये कुछ इस टाइप का ही इसका design काफ़ी अच्छा लगता है एंड ये सूट भी करता है इसके ऊपर, तो काफ़ी बढ़िया बात है। एंड कंप्लीटली फंक्शनिंग में इसके रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं और सिल्वर कलर की इसके अंदर हमें स्किड प्लेट मिल जाती है।
जो कि इस कार के ब्लैक कलर के ऊपर काफी ज्यादा सूट कर रही है। अभी बात करते हैं कार के बूट स्पेस के बारे में। तो तीनों ही रो को अप करने के बाद कुछ इतना बूट स्पेस बच जाता है इसके अंदर। एंड यहाँ पर आपको टूल किट वगैरह प्रॉपर दी गई है। इसके नीचे आपको स्पेस सेवर में ये टूल किट दी गई है। स्पेयर व्हील इसका नीचे की साइड दिया हुआ है। एंड यहाँ पर आपकी जो है सीट फोल्ड करने के बाद अच्छा खासा स्पेस बन जाता है। बाकी गाइस सेफ्टी के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है कि इस गाड़ी के अंदर हमें सेवन एयर बैग्स मिल जाते हैं। फाइव स्टार की ग्लोबल एनकैप में क्रैश टेस्ट रेटिंग तो है ही इस कार की। एडास जैसे फीचर मिल जाते हैं, ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्शन मिल जाता है, लेन डिपार्चर प्रिवेंशन मिल जाता है, ABS with EBD, front collision warning, lane departure warning जैसे काफी सारे फीचर इसके अंदर मिल जाते हैं। बाकी braking सिस्टम भी इसका काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग रहने वाला है क्योंकि ऑल फोर डिस्क ब्रेक का सेटअप यहाँ पर मिल जाता है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम मिल जाता है, हिल होल्ड असिस्ट मिल जाता है, ब्रेक असिस्ट के अंदर नहीं आता है, ट्रैक्शन कंट्रोल तो मिलता ही है, hill hold control, hill descent control जैसे सभी फीचर्स मिल जाते हैं इसके अंदर ही। एंड और भी बाकी सारे सभी बेसिक नीड वाले फीचर इसके अंदर में मिल जाते हैं, जो कि काफी बढ़िया बात है। तो भाई अभी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि 25 लाख अगर आपके अकाउंट में आज हैं तो आप कौन सी गाड़ी लेना पसंद करेंगे, टाटा की हैरियर, सफारी या फिर एक्सयूवी की सेवन डबल ओ। और भाई अगर आप भी इस कार को लेने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपका कोई फ्रेंड इस कार को लेने के बारे में सोच रहा है तो इस वीडियो को अपने उस दोस्त के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी XUV700 का ब्लैक कलर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी गाइस ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूं, तो मेक श्योर आप चैनल से कनेक्टेड रहिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।